कि देखिए आज जो हैं को सुरू क्या करने जा रहे हैं यहां लेखिए कि बेशिक कॉंसेप्ट कि और कॉस्ट एकाउंटिंग किस से रिलेटेड होता है प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है होते हैं और डाइएक इसके रिलेटेड होता है आपका प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है तक सब्सक्रइड करेंगी खलमयने cost accounting और financial accounting की इस difference भी बताया था तो इतना ध्यान रखिए आज क्या पढ़ेंगे basic concept of cost accounting तो इसमें देखें क्या क्या चीज़ पढ़ेंगे पहली चीज़ पढ़ेंगे क्या nature of cost इस सब calculation है ठीक है कैसे कैसे calculation करेंगे ठीक है cost account का उसमें क्या क्या चीज़ आएंगी वही चीज़ ध्यान रखिए पहली चीज़ क्या करेंगे nature of cost दूसरा क्या है uses of cost दूसरा क्या है uses of cost ओके कीस्वी चीज़ ध्यान रखिएंगे statement of cost यही मेन है statement of cost मैं अभी सबके बारे मैं explain करूंगा आप पर रहाम होगेगा ठीक है सबके बारे मैं explain करूंगा एक ही करके अपी केवल नाम जा जा लिए कि मतलब क्या क्या चीज़े होगी ठीक है statement of cost यह पॉस्ट जो भी आप बनाते हैं ठीक है 34 चीज़ ध्यान रखिएगा calculation of profit calculation of profit पांच्वी चीज़ ध्यान रखिएगा allocation of joint expenses allocation of joint expenses ठीक है ठीक है चाटवी चीज़ के आए ध्यान रखिएगे labor idle time labor idle time ठीक है और ध्यान रखिएगे calculation of unit sold और के रखिएगे मैं आलिक रहा हूं ठीक है calculation of output ठीक है और ध्यान रखिएगे financial item ठीक है ठीक है पर्सेंटेज निकालेंगे सबका percentage of each item on total cost ठीक है और लास्टीस क्या निकालेंगे production account ठीक है तो इतनी सारी चीज़ेंगे आपको ध्यान में रखिएगे ठीक है इसनी सारी चीज़ेंगे आपको ध्यान में रखिएगे ओके की क्या क्या ध्यान रखना है क्या क्या ध्यान रखना है क्या क्या आपको ध्यान रखना है पहला nature of cost दूसरा uses of cost तीसरा statement of cost च्वासा calculation of profit पास बाग है allocation of joint expenses ठीक है और क्या ध्यान रखना है labor idle time and calculation of units sold यह तम मैं अभी बताऊंगा आपको explain करूंगा लेकिन यह basic concept है इसको क्या करेंगा ठीक है और क्या चीज़ है calculation of output financial item percentage of each item on total cost और last में आता है production यह जो basic concept है इसको और भी क्या बोलते है golden rule बोलते हैं किसका cost accounting का ठीक है कि अगर यह सब चीज़ें आप जान जाएंगे तो जितने भी आपके chapters है cost accounting के सभी क्या हो जाएंगे हर जगह मिलेगा आपको हर जितने भी आपके क्या बोलते है तो टॉपिक होंगे आपके cost accounting में सब में कोई ने कोई एक calculation करने के लिए आपको क्या मिलेगा जरूर मिलेगा तो इसको आप रुप ध्यान से क्या करिए पढ़िए ठीक है तो अब धीरे धीरे अब एक एक करके सब कुछ जानते है ठीक है तो पहला क्या है पहले के बारे में जानेंगे क्या rule number one पहला क्या है nature of cost nature of cost ठीक है अब जहां बखिएगा nature of cost जो है कितने type के cost होते हैं या किस nature के cost होते हैं यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है तो ध्यान में रखना है तो ध्यान में रखेगा institute of cost and management इन्हों नहीं क्या किया है cost को define किया है इन्होंने cost हो introduce किया है और यह कहां पर यह वह लंडन में तो note down करते चले जाएगा ठीक है एंहों नहीं क्या किया है cost को define किया है इन्होंने cost को introduce कÍया है करें और यह इस रिखुंद्र कर लॉंग कि इनके अनुमसार है ठीक है टाइप सॉक्ष्ट क्या है कि टाइप सॉस्ट क्या होते हैं होते हैं अब ज्यां कौन से का यो इन इस लहाले ना ही आपका होता है कि यह प्रैंग री कोस्त rand zwei desa तेरेक्ट कॉस्ट भी क्या होता है बोल गुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद और लास्ट में क्या होता है कि टोटल कॉस्ट इस चार तरीके इस पॉस्ट क्या होता है एक सी जोब भी होता है कि अश्ट को अब ध्यान नहीं देंगे वह तो बात में आए तो कि इतना नाम कि लिए ट्री कोष्त को अब क्या बोलते हैं कि अलग नाम भी होता है आपिस को और क्या बोलते हैं कि प्रोडक्शन और टोटल को स्कॉर्पोस्ट फाइनल कॉस्ट की बोले हैं तो नेचर आप्व कोस्ट में मैंने बताया क्या इंस्टिटूट अप मानेजमेंट एकाउंट लंदन में इन्हों नहीं कॉस्ट को इंट्रोड्यूस किया था इन्होंने कॉस्ट को क्या किया है चार भागों में डिवाइड कर गिया है इसमें पहला क्या है प्राइंग कॉस्ट दूसरा क्या है फैट्री कॉस्ट तीसरा क्या है ऑफिस कॉस्ट और चौता क्या है टोटल कॉस्ट या फाइनल कि कोई डाउट नहीं है अब आगे बढ़ें अब जितने भी कॉस्ट मैंने बताया है अब इनी क्यों क्या करना है मुझे डिफाइन करना है कि कौन कौन से कि क्या मतलब है मन मुझे समझ में नहीं है आई उसी क्या पॉब्लीशर मुझे नहीं समझ मैं है इंस्टिट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड मेनेज्मेंट एकाउंट ओके लंदन कि इसका जो में आपीस है वो लंदन में है ओके अमन कि अब आगे देखें कि मैंने नाम तो बताया अभी इंस्टिट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड मैनेज्मेंट एकाउंट कि आप इंस्टिट्यूटी है तो क्या हो गया इसने कोई पार्टिकुलर नेम नहीं है कि इसको किसमें सुरुवात किया था या किसमें स्टार्टिंग किया था ठीक है यह रिसर्च की बात हो थी रिसर्च में सीट है यह किसी आगे देखें पहला मैंने पढ़ाया क्या प्राइम पॉस्त अब लिखाता था यह रिखता एंप तो अगर इसको डारेक्वाट बोलते हैं तो मतलब इससे इसमें क्या एक आगागए व्याग्ष्ट और मैंने कल बताया था कि direct cost related कौन कौन से कर्चे होते हैं ठीक है material तो क्या वो लेंगे raw material raw material consumed ठीक है जूसरी चीर जहां नखेंगे इसमें क्या आएगा ठीक है direct wages ठीक है तीसरी चीज़ के अलावा और कुछ भी prime cost में नहीं आता है ठीक है तो prime cost को मतलब क्या है जिसने भी direct nature से related जितने भी expenses होंगे सब चाहेंगे इसके अंतर गताएं उस raw material consume कितना raw material मेरा लगा है ठीक है कितना opening stock है कितना closing stock है कितना मैंने purchase किया यही इसमें calculate किया जाप है वेजेस कितना मैंने liver को कितना wages दिया है ठीक है और भी जो direct expenses आखके होते है मैंने कल बता है अधा direct expenses ठीक है तो वो चीज आप क्या करेंगे धान रखेंगे ठीक है यहां किस्वान में आया rank cost ठीक है और दूस्रा दीकिए दूसरा क्या था इसी में factory cost दूसरा क्या है factory cost या इसको और क्या बोलते हैं work cost बोले ठीक है मतलब इसका क्या है ध्यान रखेंगा मैं ऐसी example लिख दे रहा हूं मैं ऐसे the expenses which are unproductive unproductive in nature a a an that you इस पूर क्या बोलते हैं वर्ट ठीक है अन्प्रोडुक्ति वन्टोड प्रेक्ट्री का स्ट का मतलब क्या है अगर फेक्ट्री में वो क्या हो रहा है गुट्स बन रहा है ठीक है कि मतलब अभी गुट्स क्या हो रहा है अभी वर्किन प्रोग्रेस में ठीक है तो ध्यान लखेगा तो तुस यह का स्ट्रेट वाता का स्ट्रेज प्रेट्रीं कर देंगे तो क्या निकल जाएगा आपका फैक्टरी कोस्ट निकल जाएगा तो अब फैक्टरी एक्सपेंस के बार ही में जानेंगे कि फैक्टरी में क्या क्या खच्चे होते हैं कोई बता है का फैक्टरी में क्या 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 सब्सक्राइब कोई दो तीन एक्जांपल बताया क्या हुआ है मैं खर्चे का नाम पूछा है तुम मसीन भी यह मैंसा क्यों बता ते रहा तो मैंने एक्सपेंसेस क्या होंगे ठीक है मसीन भी एक्सपेंसेस खोड़ी है चले देखें मैं बता रहा हूं ठीक है एक्जामपल देखें पैक्टरी एक्सपेंसेस के एक्जामपल देखें बहुत होते हैं फैक्टरी के एक्सपेंसेस ठीक है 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 carry a work सब्सक्राइब झालग सब्सक्राइब सब्सक्राइब ने साथ चार्ग वो होगा वो गया है वो हो गया है इलेक्ति से ठीका खडचा पॉपेंगे का इन्सूरेंस करा है मैंने अगर फैक्री जल गई तो पैसा देगी ठीक है कोई रिपेर रेंट मेंटेनेंस कर्चा है रिपेर इन्सूरेंस जो भी आपकुर लिए पावर जो भी आपका लगता है गैस पावर जो भी आथा लगाते हैं इंसरेंस हो गया रिपेर और वी लिखा देराँ ये ना होगी आप ने लिखाये ने ओर भी देखें देखिन कि आपके किकई सुपर्वाइस टाराना जूबस टेखिस करते लिवर अच्छे से काम कर रहे है या नहीं कर रहे है तरी हो गया मैं थे ओवर्भाइन सॉयलरी हो गया कि ट्राउन लेवल पर नहीं करते हैं त्यक्क décarator आपका प्राइम पॉस्ट हो जाएगा इतना ज्यान लखेगा इतना ज्यान लखेगा आ कि मैंट्रिंग का मतलब फी गया है किके अ किके ऑले जो गया है और चीज ज्यान लखेगे ऑई पावर अगर गए तो बीजान लखेगा अब करेद् से रिलेटेड गया आपका डिषा से रिलेटेट अपैटरी का कर्चा होगया तो वह भी ठीरा था लिया तो वह लुग्षिक थी इस को अगर हम लोकर चाल या तो या पावर या जितने भी एकिस्पेंसे में अगले अग्या तो वह लेटेट रहें तो यह किसमेंगे इसको अगर हम लो calculate कर देंगे तो क्या calculation हो जाएगा आपका factory cost हो जाएगा आपका factory cost हो जाएगा आपका factory cost हो जाएगा यहां तक कोई किसी को problem है यहां तक किसी को problem नो पॉब्लम ओके ठीक हो जाएगा अब आगे देखिए आगे मैं बताओ ठीक है तीसरी चीज़ जाने के तीसरी चीज़ क्या मैं लिखाया था office cost office cost office cost क्या हो जाएगा थी ठीक है अगर जो भी देखिए इसको मैं लिखवा देना इसको मैं बज़ा इसको मैं लिख अगर प्यान के लिखवा डिवा गडेडिवान के लिखेवाईक। the control and management of of the business is called as office expense the office is called to be okay the expense is related to business okay business name is related to office okay is related to business it is related to business it is office cost okay office cost is equal to office cost is equal to factory cost plus office cost is equal to expenses okay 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 example office related okay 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 electricity के क्जा दे रहे हमां डिलकिटी विल डेने जो दी है तिक अशिट्सीिश्टी पर्चा गण हो रिपäर करा तो पुछ कर आ रहे हैं तो यह कोछ भी या ओफीस के रिलेटेट एंस्द्सिरेंज फैसे डेलेटेट एंसोरेंस getir Last जो भी आपका आप देते हैं इसके अलावा क्या देते हैं इसके अलावा क्या क्या देते हैं कि एंडी का नाम सुना है एंडी एंडी को क्या देते हैं सैलेरी देते हैं नारेजिंग डारेक्टर जो होता है ठीक है डारेक्टर फीज director fees, ठीक है, auditor fees, ठीक है, auditor fees, ठीक है, bank से related इतने भी कर्चे होते हैं, bank fees, ठीक है, ठीक है, जन्दल expense का नामा जाएगा तो वो भी हो जाएगा, ठीक है, आपका establishment का कर्चा, establishment expense, ठीक है, स्टेस्पनरी का कर्चा, telephone का कर्चा, telephone expense, ओके, या management का कर्चा, कुछ भी, मतला कर्चा कर्चा, ठीक है, ठीक है, मतला की सैलरी देना आओ, ठीक है, तो ओफिस कॉस्स प्लस ओफिस एक्सपेंसेज ठीक है और ओफिस एक्सपेंसेज के एक्जामत हो यह ठीक है यहां तक कोई किसी को डाउट है ओफिस कॉस्ट समझ नहीं आया ओके आगे देखे यस सर यस सर ठीक है अब मैं पूछूंगा तब मैं पताओंगा आप लोगों को यस सर यस सर ओके कि चौथी चीज़ क्या है लास्ट चीज़ आपने देखा था उसमें कॉस्ट में टोटल कॉस्ट कोई क्या बोलते हैं सेलिंग डिस्ट्रिविशन कोर्ट या फाइनल कॉस्ट कि अब इतना नहीं कि पोटल कॉस्ट कैसे कैल्प्लेट होता है कि जितना भी आपका ऑफिस कॉस्ट है कि तीन चीज़े तो आपने निकाल ली टाइम कॉस्ट मैं पीडिएप नहीं मैं आता हूं मैं आपको क्लासिस का जो है वीडियो में आपको डाल दूँगा आई एसीएस पे एक दो दिन में ठीक है अभी मैं तोड़ा सा जान नहीं रहा हूं तो मैं थैक है अन्य ऑस प्लासिस को क्या कर दूँगा मैं उस पे आयसी एस कॉलिज के पॉटल पर डाल दूँगा ठीक है तो आप पर सान मत हूई है महां से फिर्च से पर लिजेगा या फिर से कोई रंअ भी बना दीगाए थे के पर सामों हाँ स्टार्टिंग से तो यहां जाने कि टोटल कॉस्ट टो ऑपिस कॉस्ट प्लस सेलिंग एक्सेंस तो आपका टोटल कॉस्ट निकल जाएगा तो इसके बारे में हमको जाना पड़ेगा सेलिंग एक्सेंस क्या गया होता है एक अगर कोई बैटर्ट वहाँ पैसा नहीं दिया होगा ठीक है कभी सान हो गया यह उसी से रिलेटर्ट कमीशन ओन सेल्स कमीशन ओन सेल्स कोई डिस्काउंट भी है हूँ नहें बताया था है माने प्रेट आउट बड़ बताया था जूजा आ or प्रेट आउट्वोड हो जाएगा या फ्रेट ओन सेल्स हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका सेलिंग मैं डिस्टिबूशन एक्सपेंस हो जाएगा ठीक है दलाली दे रहे है या प्रोक्रेस दे रहे है ठीक है और पैकिंग का एक्सपेंस कोई दे रहे है पैकेजिंग का एक्सपेंस दे रहे है टांस्पोर्टेशन का खर्चा दे रहे है यह सभी किसे related है आपके selling expense से related ठीक है go down का expense दे रहे है go down ठीक है go down का expense दे रहे है और क्या दे रहे है ठीक है distribution का कर्चा दे रहे है और क्या दे रहे है एक आता है carriage out word इन वर्ड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा direct expense हो जाएगा अगर out word हो तो indirect expense हो जाएगा यह labor क्या है labor यह क्या बता रहे है labor और यह land क्या है अमन का अधिक है तेकर दियान की selling expenses इतने भी है यही है advertisement हो गया चाहिए बाट अधिस्वेंट हो गया बहुत expenses होतने है selling related expenses तो उसमें आपको कुछी चीज़े ध्यान लगना है जो चीज़ें इसमें आएगे advertisement हो गया चाहिए by debts हो गया commission on sales हो गया okay discount on sales हो गया rate on sales हो गया बतल से रहे इतने brokerage हो गया packaging expense हो गया transportation expense हो गया go down से related expense हो गया distribution का कोई फर्चा है वो हो गया खसके तो अभी मैंने क्या बता है चार चीजें बताया है क्या क्या बताया आपको पैली चीज्च क्राइब कोस्ट डाइन वह सुंद च्छलें बन्ट 있으시 learnt जैसे घ्र बाईजब चैनल्स अद्वरमद side सब्सक्राइब की कानों नघ्र मेह जो ऊचाएब कि कहिए फैक्तरी वाज को ऐसे अर्सांट तॉसरा विए सेलरी टाट्री का देपेशेशन टेक्टीका इंसोरेंज जितने भी होंगे सुपर्वीज़न सेलरी एक्टेक्ट एक्ट्र जितने भी सेलरी मैं लिखाया विए और तीसरी चीज मैंने क्या बता है office cost मतलब office cost is equal to क्या बता है factory cost plus i factory cost plus आपका factory expenses office expenses office से related जितने भी और लास्ट में क्या है टोटल कोस्ट टोटल कोस्ट में ऑफिस कोस्ट में जोड़ देंगे तो आपका क्या वज़ाएगा तो यही चार चीजिए आज मैंने बताएंगे ठीक है इसमें कोई डाउट है किसी को तो पूछ ले कि ने तो यह सेशन एंड करूंगा ओक नोसे ठीक है इसनवी णावाण और बताएं एंड कोस्ट में ऑना